सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूँ आप सभी के अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, सामान्य ज्ञान के 35 प्रश्न आज इस क्लास में हम लोग देखेंगे और देखेंगे कि 35 प्रश्नों में से कितने प्रश्न आप यहाँ पर बिल्कुल सही कर पाते हैं। क्लास आपके साथियों शुरू हो चुकी है और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि दूसरी पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसके द्वारा तैयार की गई थी। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना की साथियों रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो पीसी महालनोबिस ने तैयार की थी। आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। और जिनका आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न है कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन के रूप में किसे जाना जाता है? क्योटो प्रोटोकॉल को या ब्रेटलैंड रिपोर्ट को या एजेंडा 21 को या रियो शिखर सम्मेलन को? तो आपको ध्यान ये रखना है साथियों, रियो शिखर सम्मेलन को जाना जाता है पृथ्वी शिखर सम्मेलन के रूप में। तो जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी, तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा किस वर्ष में स्थायी बंदोबस्त को अमल में लाया गया था, आपसे साथियों पूछा जा रहा है। तो क्या होगा? 1770, सत्रह सौ तिरानवे, सत्रह सौ चौरानवे या सत्रह सौ बानवे? तो सत्रह सौ तिरानवे आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए भाई निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है? तो किसका इस्तेमाल साथियों किया जाता है आपसे पूछा जा रहा है। तो आपको ध्यान ये रखना है क्या ट्रेटोमीटर का किया जाता है? तो नहीं। ओडोमीटर का भी नहीं किया जाता है, थर्मामीटर का भी नहीं किया जाता, बैरोमीटर का साथियों किया जाता है वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए। तो जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी, तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि नौ भारतीय भाषाओं की एकीकृत लिपि है, ठीक है, जिसे एक सामान्य भारतीय लिपि के रूप में प्रस्तावित किया जा रहा है, बताइए भाई। तो खाली जगह की अगर बात करें क्या आ जाएगा, यानी कि भारतीय आ जाएगा साथियों। भारतीय जो है वो नौ भारतीय भाषाओं की एकीकृत लिपि है, ये आपको ध्यान रखना है। भारती इसका नाम है, भारती जो है साथियों ये एक लिपि है, ये नौ भारतीय भाषाओं की एकीकृत लिपि है जिसे सामान्य भारतीय लिपि के रूप में जाना जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है, बताइए। चलिए साथियों, तो कामाख्या अगर मंदिर की बात करते हैं तो ये कहाँ पर स्थित है? ये असम, असम में स्थित है, आपको ध्यान रखना है साथियों। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, यानी कि कामाख्या मंदिर साथियों, आंसर आपका सी असम में। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपसे पूछा जा रहा है कि मुगल कालीन प्रसिद्ध गायक तानसेन ने किस भारतीय संगीत शैली से संबंधित, यानी कि जो तानसेन है ना, तानसेन ये किस शैली से संबंधित है? ध्रुपद से, ठुमरी से, कर्नाटक से या साथियों ख्याल से, बताइए।
तो राइट आंसर की जब हम बात करते हैं तो ध्रुपद इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। तो परीक्षा में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ये किस भारतीय संगीत शैली से संबंधित है तो ध्रुपद संगीत शैली से संबंधित है कौन? तानसेन। अब उसके बाद देखेंगे आठवें नंबर का प्रश्न है, आपकी स्क्रीन पर है साथियों, आपसे पूछा जा रहा है कि क्लब ऑफ रोम के द्वारा द लिमिट्स टू ग्रोथ का प्रकाशन कब किया गया था? 1973 में, 1975 में, 1972 में या 1974 में, बताइए। तो साथियों कब किया गया था? 1972 में किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, आपसे पूछा जा रहा है साथियों कि भूमि का वह भौतिक विस्तार जिस पर फसलें बोई गई, बोई और काटी जाती हैं, उसे निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो कृषि बंजर भूमि के नाम से तो नहीं, परती भूमि के नाम से तो नहीं, कुल बीजारोपित भूमि के नाम से तो बिल्कुल सही। यानी कि जो भूमि का भौतिक विस्तार है साथियों जिस पर फसलें बोई और काटी जाती हैं, उसे साथियों कुल बीजारोपित भूमि के नाम से जाना जाता है। यह बात आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए खाद्य पदार्थ, वस्त्र जैसे उत्पाद एवं मनोरंजन जैसी सेवाओं को उनके अंतिम उपभोक्ताओं के द्वारा खरीदे जाने पर अंतिम वस्तुएं कहा जाता है, पूंजीगत वस्तुएं कहा जाता है, उपभोग वस्तुएं कहते हैं या मध्यम वर्गीय वस्तुएं कहा जाता है। चलिए तो क्या इसका राइट आंसर साथियों हो सकता है? उपभोग वस्तुएं इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है और जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ, तो बिल्कुल सही है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि 1932 का पूना पैक्ट समझौता महात्मा गांधी और इनमें से किसे नेता के बीच, किस नेता के बीच साथियों हस्ताक्षरित किया गया था, बताइए। हस्ताक्षरित किया गया था चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, विनोबा भावे, एम ए जिन्ना यानी कि मोहम्मद अली जिन्ना या भीमराव अंबेडकर। चलिए तो अगर बात करें इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब जो होगा साथियों वो भीमराव अंबेडकर के साथ जाएगा। अगर आपका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है तो बिल्कुल सही है, यानी कि 1932 में जो पूना समझौता हुआ था यह महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है साथियों, वारली लोक चित्र चित्रकारी जो है साथियों किस किस राज्य की लोक कला का एक रूप है? तो किसकी लोक कला का साथियों एक रूप है आपसे पूछा जा रहा है साथियों, तो महाराष्ट्र इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए 1972 का शिमला समझौता इंदिरा गांधी और किसके बीच हस्ताक्षरित किया गया था? तो जुल्फिकार अली भुट्टो और इंदिरा गांधी के बीच साथियों हस्ताक्षरित किया गया था, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कौन सा सरकारी संगठन भारतीय प्रतिभूति बाजार में सक्रिय सभी निवेशकों का प्रमुख नियामक है? तो सेबी है। आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ? ऑप्शन नंबर सी के साथ। प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो साथियों नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। प्राचीन समय में किसी व्यक्ति को वस्तु के साथ तौला जाता था और उसी भार के सामान उस वस्तु को दान कर दिया जाता था। इस प्रथा को साथियों क्या कहा जाता था? तो तुलाभार इस प्रथा को कहा जाता था। इसका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी बात मार्च 1931 में हस्ताक्षरित गांधी इरविन समझौते में उल्लिखित थी? चलिए, तो क्या इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा? तो आंसर की अगर बात करें तो सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस लिया जाएगा, तो ये बात आपकी बिल्कुल सही है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए, बिहार और नेपाल के मिथिला क्षेत्र में किस भारतीय कला रूप का प्रचलन है? तो किसका साथियों कला का किसका प्रचलन है? अगर प्रचलन की बात करते हैं तो मधुबनी पेंटिंग का प्रचलन है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए 2020 में इंडियन प्रीमियर लीग का कौन सा संस्करण खेला गया था? तो साथियों तेरहवां संस्करण खेला गया था, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो कि हरिकोटा में स्थित है, ये किस राज्य में स्थित है? साथियों आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा में स्थित है। तो हरिकोटा आ जाए, श्री हरिकोटा या आंध्र प्रदेश ऑप्शन में आ जाए, दोनों ही आपके राइट आंसर होंगे। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत में नहीं है? तो भारत में साथियों कौन सा राष्ट्रीय उद्यान नहीं है, ये आपसे पूछा जा रहा है। बताने की कोशिश करेंगे कि राइट आंसर आखिर इसका क्या हो सकता है। चलिए, तो अगर जो शंदूर राष्ट्रीय उद्यान है यह साथियों भारत में नहीं है, ये पाकिस्तान में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी सारे भारत में अलग अलग राज्यों में है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से क्या असहयोग और खिलाफत आंदोलन का परिणाम था? तो असहयोग और खिलाफत आंदोलन का परिणाम क्या था साथियों? अगर बात करें किसानों को औपनिवेशिक अधिकारियों का भार उठाना पड़ा तो नहीं, छात्र सरकार के द्वारा संचालित स्कूलों और कॉलेजों में गए तो नहीं, वकीलों ने अदालतों में काम करना शुरू किया तो नहीं, मजदूर वर्ग कई छोटे बड़े शहरों में हड़ताल पर चले गए, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ। उसके बाद देखिए किस नवरत्न कंपनी को विजाग स्टील के नाम से जाना जाता है? तो विजाग स्टील के नाम से साथियों राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को जाना जाता है। आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही है। भारत और पाकिस्तान के बीच 1960 में हुई सिंधु जल संधि पर किस शहर में हस्ताक्षर किए गए? तो किस शहर पर, यानी कि 1960 में हुई सिंधु जल संधि पर किस शहर में हस्ताक्षर किए गए? तो आपको ध्यान रखना है कराची में साथियों हस्ताक्षर किए गए। आंसर आपको ऑप्शन नंबर सी के साथ। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक नहीं है? तो साथियों बड़ा इमामबाड़ा भी है, ताजमहल भी है, सारनाथ स्तूप भी है, लेकिन अगर बात करते हैं पच्चीसवें नंबर के ऑप्शन नंबर ए की, तो सफदरगंज का मकबरा साथियों नहीं स्थित है, ये बात आपको ध्यान रखना है। सफदरगंज के अगर मकबरे की साथियों बात करते हैं तो ये कहाँ पर स्थित है? ये दिल्ली में स्थित है, ये उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है। बाकी ये सारे उत्तर प्रदेश, शायद मेरे भारत निकल गया था तो बाई मिस्टेक साथियों निकल गया होगा, मुझे उत्तर प्रदेश बोलना चाहिए था, क्योंकि आप सभी को पता है सारनाथ स्तूप भी उत्तर प्रदेश में है, ये भी है और ताजमहल भी है, लेकिन ये साथियों दिल्ली में स्थित है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सी नदी अफ्रीका में नहीं है? तो अफ्रीका में साथियों कौन सी नदी नहीं है? अमेजन नदी की अगर साथियों जब हम यहाँ पर बात करते हैं तो ये साथियों अफ्रीका में नहीं है, ये बात आप सभी लोगों को याद रखना है। चलिए अच्छा, अमेजन नदी कहाँ पर स्थित है? तो अमेजन नदी का जो उद्गम होता है ना, ये पेरू से होता है, पेरू से, ठीक है, पेरू से एंडीज पर्वत है पेरू में एक, तो वहां से होता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि कौन सा जल पट्टिका भारत और श्रीलंका को अलग करता है। चलिए, तो अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, तो बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी जाएगा, यानी कि पाक जलडमरू मध्य जो है ये भारत और श्रीलंका को अलग करता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कि शब्द ब्रेग्जिट की अगर बात करें तो इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? तो पीटर वेल्डिंग के द्वारा साथियों इसकी खोज की गई थी। इसका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? तो आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक साथियों एडम स्मिथ को माना जाता है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। पेनिसिलिन की खोज साथियों किसके द्वारा की गई थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा पेनिसिलिन की खोज की गई थी। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, और जिनका आंसर यहाँ पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। किस देश में दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान है? तो जब हम बात करते हैं सबसे विस्तृत संविधान किसका है, तो भारत का नाम सबसे पहले आता है, यानी कि भारत का संविधान सबसे विस्तृत है। उसके बाद देखिए इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाली पहली महिला का नाम आपसे पूछा जा रहा है, तो उनका नाम साथियों क्या था, जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे कि राइट आंसर जो होगा आपका वो क्या होगा, बताइए। चलिए, तो नाम नहीं आपसे साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है, ये आपसे पूछा जा रहा है ये किस देश से संबंधित थी, इतना आपको केवल बताना है, बताइए। चलिए, तो अगर इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली पहली महिला की साथियों बात करते हैं तो इनका नाम था गर्टूड एडरले, इनका नाम था। और साथियों ये कहाँ की थी? तो ये एक अमेरिकी थी, ये बात आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपसे पूछा जा रहा है साथियों कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई में अंग्रेजों की जीत के बाद घटी, बताइए। तो कौन सी घटना घटी? बंदरगाह वाले शहरों मद्रास, कलकत्ता और मुंबई को नष्ट किया गया? नहीं। कोई भी नई इमारत और संस्थान नहीं बनाया गया, ये भी नहीं सही है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार का विस्तार हुआ, तो ये बात बिल्कुल सही है। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। वर्ल्ड वाइड वेब में पंजीकृत पहला डोमेन नाम क्या है, आपसे पूछा जा रहा है साथियों, बताने की कोशिश कीजिए। तो राइट आंसर की बात करें तो W W W Symbolics dot com आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। आज की क्लास का अंतिम प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपसे पूछा जा रहा है साथियों कि निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से औपनिवेशिक शासन के उग्रवादी विरोध की वकालत नहीं की थी? तो किसने नहीं की थी साथियों? गोपाल कृष्ण गोखले ने नहीं की थी। अब नहीं की थी तो यही इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये साथियों 35 प्रश्न सामान्य ज्ञान की, उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को एक बार लाइक करके क्लास को शेयर कीजिएगा, चैनल को साथियों सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।